हेलो फ्रेंड्स, R.A.S exam को लेके जो डिसीजन आया है कल कोर्ट का, तो कोर्ट ने कहा है कि अब जो है ओबीसी कैंडिडेट्स जो हैं जिनके जनरल से ऊपर मार्क्स आ रहे हैं, जनरल के कट ऑफ से 76 जो कट ऑफ रखी गई थी जनरल की, अगर उससे ज़्यादा किसी के मार्क्स आ रहे हैं तो 76 प्लस है तो उनको भी क्या किया जाए, ऐड किया जाए, ठीक है। तो अब ये कोर्ट ने अगर फैसला दिया तो रिजल्ट क्या हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा फिर से। अब रिजल्ट रिवाइज हो जाएगा तो एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है ना इस R.A.S exam के ऊपर लग जाता है, मेंस के ऊपर, कि बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो अब हमारे दिमाग में आएंगे इस एग्जाम को लेके। देखो सबसे पहले तो ये कि अगर मान लीजिए कि अब और कुछ ऐड किया जाता है, ओबीसी कैंडिडेट्स को अगर ऐड किया जाता है तो जो 15% का जो रूल है क्या वो फॉलो होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो ये रूल तो बिल्कुल फॉलो नहीं, फॉलो नहीं होगा, क्योंकि 2016 में भी हमने यही देखा था कि इस रूल को क्या कर दिया गया था, रिजेक्ट कर दिया गया था। और इसमें यह कहा जाता है कि जो है अप्रोक्सीमेट ये लिया गया है कि 15% जो है वो अप्रोक्सीमेट है, सर्टेन नहीं है, इसलिए ये रूल तो कैंसिल हो जाएगा। दूसरा है नया क्वेश्चन, एक और चीज़ है कि ये कितने अभ्यर्थियों को अब शामिल किया जाएगा, कि कितने नए और स्टूडेंट्स आएंगे। तो कम से कम जो है वो 6 से 7 हज़ार के लगभग अब हैं नए स्टूडेंट्स और आने वाले हैं इस एग्जाम में। तो कंपटीशन क्या हो जाएगा, थोड़ा सा और ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। फिर इसके बाद में कि क्या जो है एग्जाम की अभी डेट है जो 24 दिसंबर है, क्या उसी को होगी क्या? तो एग्जाम जो है इसी डेट को होने के जो है अभी तक तो है ना क्या है कि पूरे 90% जो चांस हैं वो इसी दिन होने के चांसेज हैं। सिर्फ 10% चांस है कि इस केस में क्या होगा, ये आगे हो सकती है। और इसके बारे में डिसीजन अभी डबल बेंच में जो डिवीजन बेंच है उसमें सुनवाई होने वाली है, तो तब ये कंफर्म तो तभी पता चलेगा। लेकिन अभी यही है कि जो एग्जाम है वो 24 दिसंबर को ही है। तो अब ये बात दिमाग में आती है कि ना कि एक रूल ऐसा भी हमने सुन रखा है कि 45 डेज बाद में जो है एग्जाम होनी चाहिए, तो वो नियम क्या है? तो वो नियम देखो दोस्तों, वो ऐसे है कि जो आपका प्रीलिम्स का एग्जाम है, प्री का जो आपका एग्जाम है, प्री के एग्जाम के बाद में वो 45 डेज काउंट किए जाते हैं, न कि रिजल्ट के बाद में किए जाते हैं। तो ये जो रूल है 45 डेज का वो कहाँ से है, वो प्री के एग्जाम से है। तो इसका मतलब कि 5 अगस्त के बाद में 45 डेज होनी चाहिए, न कि जो कल डिसीजन आया, कल रिजल्ट फिर से रिवाइज होगा उसके बाद में होनी चाहिए। इसके बाद में सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है कि अब ये एग्जाम जो है आगे जाके कहाँ अटक सकती है, तो आगे जाके कहाँ अटक सकती है, देखो ये मैटर तो 2016 वालों जो अभ्यर्थी जो पास हो चुके हैं उनके साथ में जो बीत रही है वो अच्छी तरह से जानते हैं कि आगे जाके एग्जाम कहाँ अटकेगा। अटकने का है कि यहाँ पे क्या किया जा सकता है, सिर्फ मेंस करवा दिया जाएगा, यहाँ पे मेंस का रिजल्ट भी दे दिया जाएगा और इंटरव्यू भी करवा दिए जाएंगे, लेकिन इंटरव्यू के बाद में फाइनली जो सिलेक्शन के बाद में इनको ज्वाइनिंग या फिर मेंस का रिजल्ट से पहले ही इसको रोक दिया जाएगा, ठीक है। कि क्या हो जाएगा कि मेंस का रिजल्ट नहीं निकाला जाएगा, अगर मेंस का एग्जाम हो जाता है तो मेंस का इसका रिजल्ट नहीं आएगा। किस केस में, देखो 2016 वाले केस के ऊपर ये पूरी अब जो है वैकेंसी डिपेंड करती है 2016 वाले केस के ऊपर। देखो 2016 वाला केस क्या है 2000 वाला सोलह केस ये है कि इस तरह से जो जनरल की जो कट ऑफ है उसके अकॉर्डिंग ओबीसी को लेने से क्या हो गया, ओबीसी के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी जो संख्या है वो ज़्यादा बढ़ गई। तो जनरल ने इसको ले जाके और कोर्ट में केस कर रखा है। तो जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं वो ऐसे कह रहे हैं कि ओबीसी क्या हो गया, ओबीसी की एंट्री ज़्यादा हो चुकी है, इसलिए जनरल ने इसको अटका रखा है। अब जनरल वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो क्या चाहते हैं कि जो है एग्जाम ये रिजल्ट है ना फिर से हो और एग्जाम ही दोबारा से हो। जिन लोगों को मेंस में शामिल किया गया है उन लोगों को मेंस में शामिल ही नहीं करना चाहिए था। जनरल जो है इस तरह से इसको अपोज कर रही है, तो ये तो पॉसिबल है नहीं। अब ये सब कुछ डिपेंड करता है कि 2016 वाले में किस तरह से इनको लिया जाता है। अगर 2016 वाला केस अगर सॉल्व हो जाता है तो फिर जो 2018 आर एस जो है वो वाला केस भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन सब कुछ डिपेंड अब कर रहा है 2016 वाले केस में क्या डिसीजन दिया जाता है। अगर 2016 वाले केस में अगर मेंस के रिजल्ट को रिवाइज किया जाता है फिर से, तो फिर 2018 में जो ये वैकेंसी हो रही है और मेंस में जो अभी नया रिजल्ट रिवाइज करके नए कैंडिडेट्स को ऐड किया जाता है, तो फिर इनको क्या कर दिया जाएगा, बाहर कर दिया जाएगा फिर से, या फिर जो है सब कुछ अब डिपेंड करेगा 2016 वाले के ऊपर। लेकिन हाँ, अभी इतना ही है कि जिन लोगों को ऐड किया गया है जो उनके लिए ये है कि 24 दिसंबर मान के वो एग्ज़ाम की पूरी प्रिपरेशन करते रहें और उसी तरह से चलता रहे कि ठीक है 2016 में भी इसी तरह से किया गया था और अभी भी इसी तरह से किया गया है। तो एग्ज़ाम डेट जो है वो बिल्कुल नहीं बढ़ने वाली है। अभी तो यही चांस है कि 24 दिसंबर को एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम आगे जाके कहाँ अटकेगा, तो आगे जाके अटकने के तो चांस अब है नहीं, क्योंकि जब तक ये पूरा होएगा तब तक क्या हो जाएगा, 2016 वाला जो एग्ज़ाम है उसके ऊपर डिसीजन आ चुका होगा। तो उसी के डिसीजन के ऊपर क्या होगा, जो ये एग्ज़ाम है 2018 वाला वो पूरा का पूरा इसी पर टिका हुआ है।